जय हिंद विद्यार्थियों, आप सभी का भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन platform Unacademy पर बहुत बहुत स्वागत है। आइए विद्यार्थियों, आज हम मध्य प्रदेश के प्रमुख राजवंश के क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज एक नए राजवंश को पढ़ने वाले हैं। हम आज कलचुरी राजवंश के बारे में जानेंगे। कलचुरी राजवंश मध्य प्रदेश में दो शाखाओं के रूप में देखा जाता है। पहला है आपका माहिष्मती के कलचुरी और दूसरा है त्रिपुरी के कलचुरी। चलिए तो विषय को प्रारंभ करने के पूर्व हम जान लेते हैं कि अनअकैडमी के द्वारा आप सभी को वर्तमान पर बहुत अच्छे ऑफर दिए जा रहे हैं और यह ऑफर जो है केवल 28 तारीख तक वैलिड है। 28 तारीख तक आप जो है यदि Subscription लेते हैं तो आपको यहाँ पर 20% तक का डिस्काउंट मिल रहा है। साथ ही तीन महीने का आपको यहाँ पर एक्सटेंशन भी दिया जा रहा है। तो यहाँ पर अपनी तैयारी को एक अलग नई दिशा दीजिए अनअकैडमी के साथ, और साथ ही आप प्रोमो कोड S10 का प्रयोग कर सकते हैं जिसमें आपको 20% तक का डिस्काउंट यहाँ पर मिल सके। चलिए, तो अब यहाँ पर एक और चीज समझते हैं बेटा कि आपका मध्य प्रदेश पीईबी यानी कि एमपीपीईबी और व्यापम के जो कोर्सेज हैं उस पर भी 20% तक की यहाँ पर छूट है, डिस्काउंट मिल रहा है। साथ ही यदि देखा जाए तो अभी रैपिड रिवीजन बैच स्टार्ट हुआ है MPPSC के लिए, जो 2020 के प्रीलिम्स को टारगेट कर रहा है। साथ ही पटवारी को टारगेट करते हुए नया बैच स्टार्ट किया गया है जिसकी फीस मात्र सात सौ उनचास रुपये है। तो आप अपनी तैयारी को नई दिशा दीजिए अनअकैडमी के साथ जुड़ करके। चलिए तो आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, आगे हम समझते हैं कि आज हम जो कलचुरी राजवंश पढ़ने वाले हैं, यह कलचुरी राजवंश बहुत प्राचीन राजवंशों में से एक है जिसने भारत के लगभग बड़े भूभाग में एक हजार वर्षों तक शासन किया था। बहुत सारी शाखाएं यहाँ पर हमें देखने मिलती हैं भारत में कलचुरी वंश की, लेकिन यदि हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश में आप देखेंगे कि केवल दो शाखाएं देखते हो आप। पहली शाखा है आपकी कौन सी? माहिष्मती के कलचुरी, और दूसरी शाखा आप कौन सी देखते हो बेटा? यहाँ पर त्रिपुरी के कलचुरी। अब यहाँ पर माहिष्मती कलचुरी और त्रिपुरी के कलचुरी ही हमको पढ़ने हैं। अब पूरे भारत में बात कर लो तो पूरे भारत में सबसे प्राचीन जो राजवंश माना जाता है तो वो कौन सा माना जाता है बेटा? माहिष्मती के जो कलचुरी हैं। तो याद रखिएगा जो माहिष्मती के कलचुरी हैं ये सबसे प्राचीन माने जाते हैं। अब थोड़ा हम ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर इसके चलते हैं कि कब कलचुरी राजवंश वगैरह स्थापित होने वाले हैं मध्य प्रदेश में। तो अब देखते हैं अपन कि जब गुप्त काल गुप्त काल जो है अपने अंत के समय पर चल रहा था, एक प्रकार से समाप्ति की ओर चल रहा था। गुप्त के अधीन जितने भी राजे थे वो अपने आप को स्वाधीन सिद्ध कर रहे थे, घोषित कर रहे थे। साथ ही यहाँ पर छोटे छोटे राजवंश अस्तित्व में आ रहे थे। तो आप देखते हैं छठवीं शादी पांचवी छठवीं शताब्दी के आसपास जो है यहाँ पर गुप्त के समय के बाद जो है छोटे छोटे राजवंश स्थापित होने लगे, जिसे हम गुप्तोत्तर काल कहते हैं। छोटे छोटे राजवंश जो है अस्तित्व में आने लगे। उसी समय जो है मध्य प्रदेश पर भी एक राजवंश आपका अस्तित्व में आने वाला है। तो मध्य प्रदेश में आपका कौन सा आएगा यहाँ पर? कलचुरी। कलचुरी जो राजवंश था वह अस्तित्व में आया। अब ये जो कलचुरी राजवंश है अस्तित्व में आया, तो सबसे पहले शाखा देखते हैं कहां पर आती है, माहिष्मती में आती है। पहली शाखा माहिष्मती पर आई। अच्छा, शुरुआत देखते हैं प्राचीन शाखाओं में से कौन सी है। प्राचीन शाखा कौन सी है इसमें? आपके माहिष्मती की शाखा ही सबसे प्राचीन है। इसके अलावा माहिष्मती के जो कलचुरी हुए उनके वंशज ही आकर के त्रिपुरी राज्य स्थापित करेंगे, त्रिपुरी में कलचुरी साम्राज्य की स्थापना करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम कुछ चीजें देख रहे हैं कि कलचुरी राजवंश में सबसे प्राचीन कौन से हैं, माहिष्मती के कलचुरी हैं। ठीक है, ठीक, चलिए तो अपन समझते हैं इस चीज को, आगे समझते हैं। सबसे प्राचीन शाखा हम कौन सी पढ़ने वाले हैं यहाँ पे, माहिष्मती। अब इनके वंश पर लेकर के बात कर लेते हैं कि कलचुरी वास्तव में किस वंश के माने जाते हैं। इतिहासकारों में इसको भी लेकर के मतभेद है। कुछ लोग कहते हैं ये विदेश मूल के थे और कुछ लोग जो है इनको देसी मूल का भी मानते हैं। अच्छा, देसी मूल का मानने वाला जो मत है वो सर्वमान्य है। वहीं यदि हम बात करते हैं वंश की, तो कुछ लोग इनको मानते हैं कि यह चंद्रकुल के थे। ठीक है, किसके कुल के थे? यह चंद्रकुल के थे। लेकिन वहीं कुछ लोग मानते हैं कि यह जो है आपके सूर्यवंशी रहे हैं, सूर्यवंशी राजपूत रहे हैं। तो दो चीजें समझ में आती हैं कि कुछ इतिहासकार मान रहे हैं कि ये जो है किसके हैं, चंद्रकुल के हैं, और कुछ इतिहासकार मान रहे हैं कि यह सूर्यवंशी राजपूत हुआ करते थे। ठीक है, अच्छा, अब दो चीजें यहाँ पे समझ में आई कि अभी भी यहाँ पर इतिहासकारों में मतभेद है इनको वंश को लेकर के। अच्छा, इनकी मूल उत्पत्ति को लेकर के भी मतभेद है। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि भैया ये विदेश से आए थे, विदेशी मूल के व्यक्ति थे। कुछ लोग कहते हैं नहीं नहीं ये तो भारतीय ही थे, जो आपके वैदिक काल में क्षत्रिय हुए वो क्षत्रिय ही के आगे जाकर के क्षत्रियों की एक शाखा बनेगी जिसको कलचुरी कहा जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे देख रहे हैं अपन जो कलचुरी वंश है यहाँ मध्य प्रदेश में भी शासन करेगा और दो शाखाएं हम समझिए यहाँ पर कौन कौन सी हैं, माहिष्मती शाखा और दूसरी आपकी त्रिपुरी शाखा है। चलिए, तो सबसे पहले अब यहाँ पर अब बात कर लेते हैं अपन किसके बारे में, माहिष्मती शाखा के बारे में, क्योंकि सबसे प्राचीन वही है। अब माहिष्मती शाखा की बात करते हैं तो बेटा कई बहुत सारे जो आपके अभिलेख हैं उन अभिलेखों से इनकी जानकारी मिलती है। उन स्रोतों को भी हम समझेंगे, लेकिन उन स्रोतों को समझने के पहले यानी जानकारी के स्रोत हमें कहाँ से मिले वो तो हम देखेंगे ही। उसके पहले हम कुछ देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन प्रमुख राजा हैं। तो बेसिकली यहाँ पर यदि हम बात करते हैं तो तीन राजाओं का ही जो है यहाँ पर इतिहास मिलता है, जो माहिष्मती कलचुरी थे, जिसमें संस्थापक कौन हुए? कृष्णराज हुए। कृष्णराज जो थे वो क्या थे? संस्थापक हैं। अच्छा, साथ ही यदि बात करें तो ये कौन से भगवान को पूजते थे? तो ये ये जो है उपासक हुए, उपासक हुए ये किसके? आपके पशुपतिनाथ के। पशुपति नाथ के ये क्या हुए? उपासक हुए। साथ ही यदि हम बात करते हैं तो इन्होंने क्या किया, ये मालवा वाले क्षेत्र पर अधिकार किया और मालवा पे अपनी राजधानी किसको बनाया? माहिष्मती। माहिष्मती मतलब कि आपका महेश्वर। तो इन्होंने अपनी राजधानी किसको बनाया था? तो राजधानी इन्होंने बनाया माहिष्मती, या इसी को हम क्या कह सकते हैं बेटा, माहिष्मती को ही क्या कह सकते हैं हम? आपका महेश्वर। तो महेश्वर को क्या बनाया था इन्होंने? अपनी राजधानी बनाया और यहां से शासन करना चालू कर देते हैं। कहा जाता है इनका क्षेत्र का विस्तार जो है मालवा, लगभग मालवा वाले क्षेत्र पर हुआ करता था। ठीक, अब आगे समझते हैं कुछ चीजों को कि इसी समय पे यदि बात करें कि आपके जो शंकरगढ़ हैं यह दूसरे शासक बने और शंकरगढ़ के समय के यहाँ पर दो अभिलेख हमको प्राप्त होते हैं। बहुत ज्यादा जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? यहीं से मिलती है। पहला है आपका अभोड़ अभिलेख, ठीक है, यानी कि अभोड़ ताम्रपत्र अभिलेख, इससे हमें बहुत कुछ यहाँ पर जानकारी मिली है। दूसरा है संखेड़ा अभिलेख, संखेड़ा अभिलेख भी जो है इससे भी हमें बहुत कुछ जानकारी प्राप्त होती है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं अंतिम की। देखिए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको हम लेकर जाने वाले हैं, क्योंकि कलचुरी जो है आपके मध्य प्रदेश के यदि देखा जाए तो प्रीलिम्स के जो पेपर है पीएससी का, उसमें पूछा जाता है, लेकिन मेंस में ये कहीं पर भी नहीं है। तो उतना डिटेल में हम कहानी पर नहीं जाएंगे, हम यहाँ पर फैक्चुअल चीजें याद करने की कोशिश करेंगे कि आसानी से आपका प्रीलिम्स में जितने क्वेश्चन आए वो बन जाएं। तो प्रीलिम्स को फोकस करने वाले हैं यहाँ पर बेसिकली, ठीक है। तो हमने यहाँ देखा कि बुद्धराज जो है वो अंतिम शासक हुए। इन पर अब आक्रमण करने वाले हैं राजा मंगेश। मंगेश जो है यह बादामी के चालुक्य शासक थे। चालुक्य शासक जो हैं ये मंगेश इन पर आक्रमण करेंगे और आक्रमण में बुद्धराज जो है इनकी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है। तो बुद्धराज की यहाँ पर मृत्यु हो गई है और अब इस क्षेत्र पर किसका अधिकार हो गया है? चालुक्यों का अधिकार हो चुका है, ठीक। तो यहां तक समझ में आ रहा है आपको कि अब यहाँ जो माहिष्मती के कलचुरी हैं उनका यहाँ पर समाप्ति हो जाती है और यहाँ पर अब चालुक्य आ चुके हैं, ठीक। तो माहिष्मती सबसे प्राचीन शाखा कौन सी है? माहिष्मती है। और अंतिम शासक कौन हुए थे इसके? बुद्धराज इनके अंतिम शासक हुए। अच्छा, इनके बारे में बहुत कुछ जानकारी एक जगह से मिलती है, उसका नाम है बेटा वृषद चरित। अच्छा, वृषद चरित स्वयं एक किताब नहीं है, सिंपल समझिएगा कि यह स्वयं जो है एक किताब नहीं है, देखा जाए तो ये क्या है, किताब नहीं है, यह एक किताब का हिस्सा है। तो जो वृषद चरित है वह एक प्रकार से देखा जाए तो दांडी जो है उन्होंने, दांडी जो है उन्होंने एक यहाँ पर ग्रंथ लिखा। तो यहाँ पर एक चीज समझते हैं कि यहाँ पर ये है दांडी जो है, महाकवि दांडी, इन्होंने एक यहाँ पर काव्य लिखा जिसका नाम था दस कुमार चरित्र। और जो दस कुमार चरित्र है उसका अंतिम अध्याय यानी कि जो आठवां अध्याय हुआ, उसी आठवें अध्याय में कलचुरी वंश के बारे में बहुत कुछ जानकारी मिलती है। और उसी दसवां सॉरी आठवां जो अध्याय था उसका ही नाम क्या हुआ, वृषद चरित हुआ। और वृषद चरित में इनके बारे में बहुत कुछ जानकारी, कलचुरी वंश के बारे में जानकारी मिलती है। अच्छा, कई बार आप देखते हो बेटा कि बहुत सारे क्वेश्चन अब राजवंशों से पूछे जाते हैं। राजवंशों से यह क्वेश्चन जरूर पूछा जाने लगा है आजकल कि इनके बारे में या इस राजवंश के बारे में किन किन अभिलेखों या किन किन साक्ष्यों से हमें इनके बारे में जानकारी मिलती है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पीएससी में। इसके पहले आपके परमार वंश के बारे में पूछा जा चुका है, तो कल कलचुरी का भी पूछा जा सकता है, इसलिए हम इसको देख रहे हैं। अब इनके जानकारी के स्रोत क्या है वो सारे देख लेते हैं हम। तो जानकारी जो माहिष्मती की शाखा है उसकी जानकारी के स्रोत की यदि हम बात करते हैं तो पहला अभिलेख कौन सा है आपका, अभोड़ अभिलेख है। ये जो अभोड़ अभिलेख है ये किसके समय का था, अब भी देखा था हमने शंकरगण के समय का। दूसरा आपका जो है संखेड़ा अभिलेख है। इसके अलावा महाकूट अभिलेख जो है इससे भी जानकारी मिलती है। इसके अलावा अभी हमने एक किताब की बात करी थी वृषद चरित। वास्तव में किताब जो है वो कौन सी थी, वो किताब थी आपकी दस कुमार चरित, ठीक, जो कवि किसने लिखी है, महाकवि दांडी ने लिखी। उसका आठवां अध्याय था, आपका जो आठवां अध्याय था वो था वृषद चरित, जिससे बहुत कुछ जानकारी कलचुरी वंश के बारे में चलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा कौन सा है, त्रिपुरी के कलचुरी। अब त्रिपुरी कलचुरी में दो चीजें देख लेंगे। सबसे पहले जानकारी के स्रोत देख लेते हैं, कहां कहां से इनको जानकारी मिलती है। और दूसरी बात हम यहाँ पर कर लेते हैं कि प्रमुख शासक जो हैं वो कौन-कौन हुए यहाँ के, तो उन सभी पर चर्चा करते हैं, ठीक है। क्योंकि देखा जाए तो कलचुरी वंश के जो शासक हुए त्रिपुरी वाले, इनका देखा जाए तो स्थापत्य कला में बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे निर्माण कार्य जो है वो मध्य प्रदेश में करवाए हैं। अच्छा चलिए, तो हम सबसे पहले समझ लेते हैं जानकारी के स्रोत कहां कहां से मिलते हैं अपन को त्रिपुरी के। तो सबसे पहला यहां पर देखते हैं आपका सागर अभिलेख और छोटी देवरी अभिलेख। ये यहां पर भी एक शासक होंगे शंकरगण, आगे, आगे जाकर पढ़ेंगे हम। तो शंकरगण जो थे उनके शासन काल का यह मिलता है, ठीक है। तो शंकरगण शंकरगण जो हुए उनके शासनकाल का यह अभिलेख मिले हैं, सागर अभिलेख और आपका छोटी देवरी अभिलेख। इसमें अभी हम, हम बात कर लेंगे, थोड़ा रुक करके अच्छा भी बता देता हूँ कि यहाँ जो सागर सागर अभिलेख और छोटी देवरी मिला है, इसमें उल्लेख मिलता है कि वापराज जो हुए वो प्रथम शासक हुए, तो इस बात की पुष्टि यहां से होती है। दूसरा बिलहरी अभिलेख कटनी में मिला है यह, तो जो आपके बिलहरी अभिलेख है यह राजा कर्ण के समय का है। आगे जाकर हम पढ़ेंगे कर्ण राजा या लक्ष्मी कर्ण, तो कर्ण के समय का हमें बिलहरी अभिलेख मिला है। इसके अलावा आपका वाराणसी ताम्रपत्र अभिलेख मिला है, यह भी राजा कर्ण के समय का ही था। तो इससे जो है किसके बारे में जानकारी मिलती है हमें, त्रिपुरी के कलचुरी वंश के बारे में जानकारी मिलती है। अब दो किताबें हैं, सबसे पहले काव्य मीमांसा। काव्य मीमांसा जो है किसने लिखी है, आपके राजशेखर ने लिखी है, ठीक है। और राजशेखर जो है वो समकालीन हुए, दरबारी कवि हुए, इन किसके दरबार में थे, तो ये युवराज प्रथम के दरबार में थे, युवराज प्रथम के दरबार में हुआ करते थे। तो वो जो है काव्य मीमांसा में इनके बारे में उल्लेख किया है। साथ ही इन्होंने जो अपनी एक और किताब है उसमें युवराज प्रथम को आपका त्रिलिंगाधिपति के नाम से इनको उपाधि भी उन्होंने वहां पर दी है, ठीक है। चलिए इसके अलावा यदि बात करते जो अल्बेरूनी हैं, अल्बेरूनी ने अपने भौगोलिक विवरण में भी कलचुरी का उल्लेख किया है। अच्छा, इन्होंने विशेष उल्लेख किसका किया है यहां पर, इन्होंने जो है गंगेय देव को, गंगेय देव जो हैं, गंगेय देव को इन्होंने डाहल का शासक कहा है। इन्होंने जो है क्या कहा है, डाहल का शासक कहा है गंगेय देव को। तो गंगेय देव के बारे में इनको इन्होंने अपना क्या है विवरण में भी जानकारी यहाँ पर दी है। तो ये सारे जो है इसमें त्रिपुरी के कलचुरी जितने हैं उनके बारे में जानकारी यहाँ से प्राप्त होती है, ठीक है। चलिए, तो अपन सबसे पहले देखा सागर और छोटी देवरी अभिलेख, बिलहरी अभिलेख, आपका वाराणसी ताम्रपत्र, इसके अलावा काव्य मीमांसा, इसके बाद अल्बेरूनी का आपका भौगोलिक विवरण। अगली बात करते हैं प्रमुख शासक कौन कौन से पढ़ने वाले हैं। तो प्रमुख शासक सबसे पहले अपन पढ़ने वाले हैं वापराज, ठीक, दूसरे हैं शंकरगण, इसके बाद लक्ष्मीकर्ण के बारे में पढ़ेंगे, फिर कोल्लम प्रथम, फिर युवराज प्रथम, फिर गंगेदेव और आपके लक्ष्मीकर्ण और फिर जय सिंह और विजय सिंह अंतिम शासक होंगे। तो विजय सिंह के बारे में भी आगे जाकर पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो चलिए, तो हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट शासक बस देख रहे हैं जिन्होंने बहुत महत्वपूर्ण कार्य करा है उनकी बात कर रहे हैं। कुछ शासक बीच में हमने छोड़े हैं यहाँ पर जो उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि संस्थापक कौन हुए यहाँ पर। यहाँ पर संस्थापक है वापराज देव। अच्छा, देखा जाए तो बहुत सारे विद्यमान जो है शासक किसको मानते हैं, प्रथम शासक किसको मानते हैं, कोल कोकल्य प्रथम को जो है यहाँ वास्तविक संस्थापक मानते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि पहले ये शासक थे ही नहीं, ये सामंत हुआ करते थे केवल, और वास्तव शासक कौन हुए हैं यहाँ पर? कोकल्य प्रथम हुए। लेकिन वही जो सागर और छोटी देवरी का जो हमने अभिलेख पढ़ा अभी, वही जो छोटी देवरी और सागर का अभिलेख है उसमें पहले यानी कि फर्स्ट जो शासक है वो कौन दिखते हैं? वापराज देव ही मिलते हैं। तो यही माना जाता है कि वापराज देव ही जो है क्या थे? संस्थापक थे। हाँ, स्वतंत्र या वास्तविक संस्थापक किसको बोल सकते हैं हम? वो बोल सकते हैं कोकल्य प्रथम को हम कह सकते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वामराज देव के बारे में। तो इन्होंने बेटा जबलपुर और सागर वाले क्षेत्र पर अधिकार किया और यहां पर ही इन्होंने अपना शासन स्थापित किया। अच्छा, अभी जो हमने थोड़ी देर पहले शासक पढ़े थे महिष्मती के कलचुरी, तो महिष्मती के कलचुरी के अंतिम जो शासक हुए वो थे बुद्धराज। बुद्धराज, और ये बुद्धराज के वंशज थे। याद रखिएगा, वामराज जो हैं वो किसके वंशज हैं? बुद्धराज के ही वंशज हैं, जो आपके कहां पर अधिकार करेंगे? जबलपुर सागर क्षेत्र पर अधिकार करेंगे, और साथ ही त्रिपुरी अर्थात जबलपुर, ठीक है, जो अपनी राजधानी किसको बनाते हैं? त्रिपुरी को। तो याद रखिएगा ये अपनी राजधानी जो है वो त्रिपुरी को बनाते हैं, त्रिपुरी अर्थात जबलपुर को, और यहां पर शासन करना प्रारंभ करते हैं। तो हमने देखा सागर जबलपुर क्षेत्र पर अधिकार किया है और साथ ही इन्होंने अपनी राजधानी किसको बनाया है? त्रिपुरी जलपुरी को बनाया है, ठीक है। और कहा जाता है कि संभवतः इन्होंने कलिंजर, कलिंजर पर भी इन्होंने क्या कर लिया था? अधिकार किया था। और हमने अभी बात की थी कि सागर अभिलेख में इनको प्रथम शासक माना गया है, तो इस पर हम अभी चर्चा कर चुके थे, ठीक। तो तीन चार चीजें यहां पर समझी कि प्रथम शासक ये माने जाते हैं, सागर के अभिलेख के जानकारी मिलती है प्रथम शासक थे, यानी कि संस्थापक कौन है? वामराज देव हैं। साथ ही इन्होंने सागर और जबलपुर वाले क्षेत्र पर क्या किया? अधिकार कर लिया था। और अपनी राजधानी किसको बनाया? राजधानी बनाई इन्होंने आपके जबलपुर के त्रिपुरी को, ठीक। किसके वंशज थे ये? बुद्धराज के वंशज। बुद्धराज कौन है? अंतिम शासक हुए आपके ए, कल, क्या बोलते हैं, महिष्मती के कलचुरी के, ठीक। अगले शासक बढ़ते हैं महत्वपूर्ण, वो है आपके शंकरगण प्रथम। अब शंकरगण के समय के ही वो दो अभिलेख हैं जिनके बारे में हम बात कर रहे थे। इनके समय के दो अभिलेख मिले हैं। पहला है आपका वही सागर अभिलेख और दूसरा है छोटी देवरी अभिलेख। ये दोनों अभिलेख जो है वो यहां से प्राप्त हुए हैं। साथ ही इन दोनों अभिलेख से यह भी जानकारी मिलती है कि शंकरगण ने दो उपाधियां धारण की थी। एक है आपका परम भट्टाकर और दूसरा है महाराजा धीराज और तीसरा जो है परमेश्वर। ये तीन उपाधियां इन्होंने धारण की थी। तो ये तीन उपाधियां कौन धारण करने वाले हैं? शंकर गण करने वाले। इसके बाद महत्वपूर्ण अगले शासक हुए लक्ष्मी राज प्रथम। तो लक्ष्मी राज प्रथम जो हैं इनके बारे में सिर्फ इतना महत्वपूर्ण है कि इन्होंने राजपूतों के साथ में वैवाहिक संबंध स्थापित किए। इसके बाद अच्छे व्यवहार या अच्छे संबंध स्थापित, राजनैतिक संबंध स्थापित होने वाले हैं किसके साथ? राजपूतों के साथ में। ठीक है, तो केवल इतनी महत्वपूर्ण इनके बारे में कि उस समय पर इन्होंने राजपूतों से अच्छे व्यवहार किए, अच्छे संबंध स्थापित किए। कहा जाता है वैवाहिक संबंध भी इन्होंने उनसे संबंध स्थापित किए थे। इनके बाद महत्वपूर्ण अगले शासक है कोल्लम प्रथम। अच्छा, बहुत सारे इतिहासकार जो है इनको मानते हैं कि यह क्या थे? वास्तविक संस्थापक थे। ठीक है, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर कि यह क्या थे? वास्तविक संस्थापक के रूप में इनको जाना जाता है। ठीक, अच्छा, उसी समय पे दो अभिलेख यदि बात करते हैं इनके समय पे, एक है बिलहरी अभिलेख और दूसरा है वाराणसी अभिलेख। इसमें इस बात का उल्लेख किया गया है कि कोकल्ल जो प्रथम थे ये संपूर्ण पृथ्वी के शासक थे। ठीक, तो ये कहां से जानकारी मिलती है कि ये संपूर्ण पृथ्वी के शासक थे? तो ये जानकारी मिली है हमें आपके वाराणसी ताम्रपत्र से और बिलहरी लेख से जानकारी मिली। तो यहां तक क्लियर हो रहा है कि इनके समय के दो अभिलेख मिले, एक कौन सा है बिलहरी अभिलेख और दूसरा कौन सा है ताम्रपत्र। और ताम्रपत्र में अबिलहरी में ये बात कही गई कि ये समस्त पृथ्वी के विजेता थे। ठीक है, इसके बाद हमने यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण बात समझ लेते हैं कि कोकल्ल प्रथम जो थे इनके एक वंशज हुए जिन्होंने, जिनका नाम था कलिंगराज। इन्होंने एक नई शाखा छत्तीसगढ़ में स्थापित की जिसका नाम था थुम्बाड। ठीक है, तो तुम्बाड नामक एक नई शाखा स्थापित करने वाले हैं छत्तीसगढ़ पे कलिंगराज, जो किसके वंशज हुए? आपके कोकल्ल प्रथम के वंशज हुए। ठीक, अगले शासक पढ़ लेते हैं महत्वपूर्ण। अगले महत्वपूर्ण शासक हैं युवराज प्रथम। अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी कि युवराज प्रथम जो हैं उनके दरबार में कौन हुआ करते थे? तो उनके दरबार में हुआ करते थे आपके राजशेखर। और राजशेखर ने कौन सा काव्य लिखा? आपका लिखा उन्होंने काव्य मीमांसा। और इन्हीं राजशेखर ने इनको एक उपाधि भी दी थी, याद रखिएगा, इनको एक उपाधि भी प्राप्त हुई थी, त्रिलिंगाधिपति। तो इनको उपाधि दी थी इन्होंने कौन सी? त्रिलिंगाधिपति की उपाधि दी थी युवराज प्रथम को। ठीक, इसके अलावा एक और बात समझ लीजिएगा बेटा कि इन्होंने देखा जाए राजशेखर इनके दरबार में थे और इन्होंने काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ लिखा था। ठीक, और तो और युवराज प्रथम ने स्थापत्य कला में भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया।
इनके समय पर दो महत्वपूर्ण चीजों का निर्माण होने वाला है। सबसे पहला यदि हम बात करते हैं तो आपके नोहटा का, नोहटा का जो नोह, आपका नहलेश्वर शिव मंदिर है, ठीक है, तो नोहटा का जो नहलेश्वर शिव मंदिर, नोहटा वर्तमान कहाँ पर है? आपके दमोह में है, ठीक है, तो दमोह जिले पर आता है नोहटा। तो नोहटा के, नोहटा में जो आपका नहलेश्वर शिव मंदिर है, इसका निर्माण किसने करवाया? युवराज प्रथम ने करवाया। साथ ही जबलपुर के भेड़ा घाट में है एक चौसठ योगिनी मंदिर। तो चौसठ योगिनी मंदिर जो है इसका निर्माण भी किसने कराया था? युवराज प्रथम ने। यहाँ पे चौसठ योगिनी योगिनियों को जो है कहाँ पर आपके राउंड में यहाँ पर स्थापित किया गया है। ऐसा इस प्रकार से राउंड राउंड में यहाँ पर मंदिर बना हुआ है। यहाँ पर जो है चौसठ योगिनियों की प्रतिमाएं लगाई गई हैं। साथ में जो है बीच पे एक शिव मंदिर भी स्थापित है। सेंटर में जो ये शिव मंदिर है, यह शिव मंदिर पर कहा जाता है कि विश्व का एकमात्र शिव मंदिर है जहां पर आपके शिव जी की बारात की पूजा की जाती है। ठीक है, अब उनकी बारात में सारे गण भी थे उनके साथ में। तो कहा जाता है कि यहाँ जो आपका मंदिर है, इस मंदिर में शिव जी की बारात जो है वहां पर पूजा की जाती है और विश्व का यह एकमात्र मंदिर हो जहां पर शिव जी की बारात की पूजा की जाती है। पूरी पूरी बारात वहां पर स्थापित की गई है। तो कहां पर है आपके ये? एक प्रकार से चौसठ योगिनी मंदिर के बिल्कुल सेंटर पर है। और ये चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ? जबलपुर के भेड़ा घाट में है, ठीक, जिसको निर्माण किसने करवाया था? युवराज प्रथम ने इनका निर्माण करवाया था। और साथ ही इन्हें नहलेश्वर शिवलिंग मंदिर, अर्थात देखा जाए तो इन्होंने नोहटा के शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। ठीक है, तो चौसठ योगिनी मंदिर बनवाया है, इसके अलावा नहलेश्वर का आपने मंदिर बनवाया है। अच्छा, इवन आप अगर थोड़ा सा आर्किटेक्चर देखेंगे तो जहां जहां कलचुरी मंदिर हैं वहां पर आपको मध्य प्रदेश में अलग ही आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा, एक अलग ही शैली के मंदिरों का निर्माण कराया था इन्होंने। तो देख करके ही समझ में आ जाते हैं कि वो कलचुरी वंश के जो है क्या है, एक प्रकार से निर्माण कार्य है या स्थापत्य कला है। अगली बात कर लेते हैं, अगले शासक बने कौन से? गंगेयदेव। ठीक, अच्छा, गंगेयदेव समकालीन हुए उस समय पर किसके? आपके राजा भोज के। ठीक है, तो एक कुछ लोगों का यह भी मानना है कि राजा भोज और इनके मध्य युद्ध भी हुआ था, तो इस बात को लेकर भी इतिहासकार कुछ चीजें मानते हैं। साथ ही इनके अभी थोड़ी देर पहले बात की थी कि जो अल्बेरूनी है, इन्होंने जो अपना भौगोलिक विवरण दिया था उसमें इन्होंने गंगेदेव को डाहल का शासक कहा था। तो याद रखिएगा, डाहल का शासक किसने कहा था? अल्बेरूनी ने। और किसको कहा था? तो गंगेदेव को कहा था। ठीक, तो हमने देखा अल्बेरूनी ने जो अपना भौगोलिक विवरण दिया है उसमें डाहल का शासक किसको कहा है? गंगेदेव को कहा। साथ ही गंगेदेव ने आपके सोने और चांदी और तांबे के सिक्के चालू किए थे और इन सिक्कों में इन्होंने लक्ष्मी जी की आकृति यहां पर अंकित करवाई थी। तो लक्ष्मी जी की आकृति के जो लक्ष्मी जी की आकृति के आकृति के जो है या चित्र आकृति चित्र के सिक्के जो थे।
वो गंगे देव जो हैं वो क्या करने वाले हैं, यहाँ पर स्थापित करने वाले हैं। ठीक है, चलिए अगले शासक पर बात कर लेते हैं। अगले शासक है लक्ष्मीकर्ण। इनका एक और नाम है कर्णराज। तो क्या नाम है? कर्णराज नाम है। अच्छा, कर्णराज जो है ये महान शासकों में से एक हुए। कर्णराज ने उपाधि धारण की थी आपके कलिंगापति की। किसकी उपाधि धारण की थी? कलिंगापति की उपाधि धारण की थी। साथ ही इन्हें भैया इनके युद्ध अभियानों के कारण, इनके युद्ध अभियान इतने अच्छे थे, साथ ही इन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया लगातार। तो साम्राज्य विस्तार और युद्ध नीति को देखते हुए इनको जो है हिंद का नेपोलियन कहा जाता है। तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि हिंद का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा कि हिंद का नेपोलियन किसे कहा जाता है, कर्णराज या लक्ष्मी कर्ण को कहा जाता है। ठीक है, चलिए अच्छा, अब अगर यहाँ पर अगली बात करते हैं कि इन्होंने भी बहुत अच्छे निर्माण कार्य कराए हैं और तीन इनके निर्माण बहुत महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहले इन्होंने अमरकंटक में एक शिव मंदिर का निर्माण कराया। यदि आप कभी अमरकंटक गए हों तो वहां जहां नर्मदे जी का उद्गम है, उद्गम स्थल के जस्ट बाजू में, जस्ट पास में ही वहां पर एक मंदिर देखने मिलेगा आपको। उस मंदिर, इस शैली में आपको मंदिर देखने मिलेगा। यह जो मंदिर है वह मंदिर कौन सा है? शिव मंदिर अमरकंटक में, और इसका निर्माण कराया था लक्ष्मीकर्ण ने। इसके अलावा लक्ष्मीकर्ण ने दो नगरियां को बसाया था, दो नगर बसाए थे इन्होंने। पहला नगर है पुष्पावती नगर, ठीक है, तो याद रखिएगा पुष्पावती नगर जो वर्तमान आपके कटनी के बिलहरी में है, ठीक। तो कटनी के बिलहरी पे इन्होंने एक नगर बसाया था जिसका नाम है पुष्पावती नगरी। साथ ही जो है इन्होंने एक और नगरी बसाई थी जिसका नाम है कर्ण नगरी, ठीक है, तो या कर्णावती। कर्णावती जो नगरी है या इसको कर्ण नगरी भी कहा जाता है, याद रखिएगा इसको कर्ण नगरी भी कहते हैं, कर्णावती या कर्ण नगरी। इस कर्ण नगरी को इन्होंने जबलपुर में बसाया था, ठीक है। तो दो नगर की स्थापना की है, एक पुष्पावती नगर बसाया और दूसरा इन्होंने, हमने देखा कि इन्होंने कर्णावती नामक नगर बसाया और अमरकंटक में शिव मंदिर का निर्माण भी इन्होंने करवाया था। इनको हिंद का नेपोलियन कहा जाता है इनके युद्ध अभियानों के कारण। और तो और इन्होंने उपाधि धारण की थी, कलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी, ठीक है। इसके बाद इन्होंने भीम, राजा भीम के साथ मिलकर के, चालुक्य शासक हुए, उनके साथ मिलकर के लक्ष्मीकर्ण ने आक्रमण किया राजा भोज पर। तो इन्होंने संयुक्त सेना पर किस पर आक्रमण किया था? राजा भोज पर आक्रमण किया था। राजा भोज जो है परमार वंश के शासक थे, जिनकी राजधानी कहाँ हुआ करती थी? धार हुआ करती थी। तो ये धार पर आक्रमण करते और इसी युद्ध में जो है इनकी मृत्यु हो जाती, यानी कि राजा भोज जो है, राजा भोज की मृत्यु हो जाती इसी युद्ध में। तो ये युद्ध किसने किया था? लक्ष्मीकर्ण ने जो है आपके भीम के साथ मिलकर के आक्रमण किया था और इसी आक्रमण में राजा भोज की मृत्यु भी हो गई थी। हमने जो कल क्लास ली थी, कल क्लास में आपका परमार वंश पढ़ाया था, तो परमार वंश में भी आप जाकर के वो देख सकते हैं।
आगे बात करते हैं, अगले शासक हुए जय सिंह। जय सिंह जो है, इन्होंने एक नगर बसाया जिसका नाम था गोसलपुर। यह जबलपुर के निकट बसाया और इस गोसलपुर को इन्होंने अपनी पत्नी गौसल देवी के नाम पर बसाया था। तो अपनी पत्नी गौसल देवी के नाम पर यह एक नगर बसाने वाले हैं जिसका नाम है गोसलपुर। साथ ही यदि बात की जाए, इनके पश्चात इनके पुत्र शासक बनते हैं जिनका नाम है विजय सिंह। अब विजय सिंह पर आक्रमण करने वाले हैं आपके नरेश जैतुगी, जो कि यदुवंशी थे, ठीक है, कहाँ के? देवगिरी के। तो देवगिरी के शासक आपके नरेश जैतुगी प्रथम इन पर आक्रमण करेंगे विजय सिंह पर, और विजय सिंह का उसमें देहांत हो जाएगा। इसके साथ ही कलचुरी वंश का पतन हो गया, ठीक है। तो त्रिपुरी कलचुरी वंश के अंतिम शासक कौन हुए यहाँ पर? विजय सिंह इनके अंतिम शासक हुए। और प्रथम शासक हम बात कर चुके थे वामराज प्रथम जो है, इनके प्रथम शासक यहाँ पर माने जाते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीजों पर हमने चर्चा की थी। चलिए फिर से एक बार वापस चलते हैं, थोड़ा समझते हैं फटाक से। सबसे पहले हमने समझा था कि आपकी दो शाखाएं हैं सबसे प्राचीन शाखाओं में से। तो प्राचीन शाखा कौन सी है? प्राचीन शाखा जो है वो कौन सी मानी जाती है? आपकी माहिष्मती की शाखा मानी जाती है। लगभग कलचुरियों ने आपके 1000 वर्ष तक शासन किया था। माहिष्मती शाखा के तीन महत्वपूर्ण शासक हैं, एक हैं कृष्णराज, दूसरे हैं शंकरगण और तीसरे हैं बुद्धराज। कृष्णराज ने मालवा पर अपना राज्य स्थापित किया और माहिष्मती को अपनी राजधानी बनाते हुए, और इन्होंने किस किस एक प्रकार से देखा जाए तो इन्होंने आराध्य आराधना की थी या आराध्य थे किसके? पशुपतिनाथ के। तो पशुपतिनाथ की यह पूजा किया करते थे, ये भी देखा हमने। शंकरगढ़ भी महत्वपूर्ण शासक थे और अंतिम शासक कौन हुए यहाँ पर? बुद्धराज अंतिम शासक हुए। बुद्धराज की यदि हम बात करते हैं तो इन पर आक्रमण किया था राजा मंगेश ने, और मंगेश ने आक्रमण करके इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था। साथ ही हमने जानकारी के स्रोत देखे। जानकारी के स्रोत में हमने सबसे पहले देखा कि अभोड़ अभिलेख, संखेड़ा अभिलेख और महाकूट अभिलेख, ये तीन अभिलेख से जानकारी प्राप्त होती है। इसके अलावा आपका जो है विशद चरित, यह एक प्रकार से देखा जाए एक किताब का, आपके किताब का नाम है, एक मिनट, दस कुमार चरित्र, ठीक है। तो दस कुमार चरित्र जो है, तो दस कुमार चरित्र जो है उसका ये क्या माना जाता है, एक प्रकार से आठवां अध्याय था, जिसकी रचना किसने की थी? महाकवि दांडी ने की थी। इसमें बहुत कुछ जानकारी मिलती है कलचुरी वंश के बारे में। इसके बाद हमने नेक्स्ट बात करते त्रिपुरी, त्रिपुरी शाखा की बात की थी। त्रिपुरी शाखा में हमने सबसे पहले देखा आपका सागर अभिलेख था। सागर अभिलेख में यदि हम बात करते हैं तो आपका आ, सागर अभिलेख शंकरगण के समय का है। बिलहरी और वाराणसी जो है वो था आपके कोकल्य प्रथम, ठीक है।
तो कोकल्य प्रथम शासक हुए, उनके समय का यह आपका अभिलेख हुआ करता था, ठीक है। अच्छा, इसी में उनके बारे में जानकारी मिलती है हमको कि उनको क्या कहा गया है, आपको संपूर्ण पृथ्वी का राजा या सम्राट कहा गया है, शासक कहा गया है। इसके अलावा हमने देखा काव्य मीमांसा किसकी है, राज आपके राजशेखर की है, जो कि एक प्रकार से दरबार में थे युवराज प्रथम के, और युवराज प्रथम को इन्होंने एक उपाधि से भी सुसज्जित किया था, त्रिलिंगाधिपति की उपाधि दी थी। अलबेरूनी ने गंगेदेव को जो है डाहल का शासक भी कहा है अपने भौगोलिक विवरण में। तो ये प्रमुख जो है, प्रमुख कुछ ग्रंथ और अभिलेख हैं जिससे आपके कलचुरी वंश के बारे में जानकारी मिलती है। अगली बात करते हैं प्रमुख शासक। तो प्रमुख शासक कौन माने जाते हैं? संस्थापक आपके वामराज प्रथम, और इससे हमको जानकारी कहाँ से मिली है? तो जो सागर का या सागर का अभिलेख है, सागर के अभिलेख से यह जानकारी हमें मिली। इसके अलावा हमने देखा कि कोकल्य प्रथम को लोग क्या मानते हैं? आपके वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक जो है किसको माना जाता है? आपके कोकल्य प्रथम को माना जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं अपन वामराज जो है, इन्होंने अपनी राजधानी त्रिपुरी अर्थात जबलपुर को बनाया। ये किसके वंशज थे? तो ये बुद्धराज के वंशज थे। बुद्धराज अंतिम शासक हुए कलचुरी वंश के। साथ ही हमने देखा यहाँ पे प्रथम शासक इनको माना गया, कहाँ पर? सागर अभिलेख में, ठीक। इसके अलावा कहा जाता है इन्होंने कलिंजर पर भी अधिकार किया था। इसके बाद हमने शंकरगण के बारे में बात की। शंकरगण प्रथम जो हैं, इन्होंने तीन उपाधियां धारण की है, परम भट्टाकर, इसके बाद महाराजाधिराज और परमेश्वर, ठीक है, परमेश्वर की उपाधि धारण की। इनके समय के ही दो अभिलेख हैं, एक सागर अभिलेख और दूसरा छोटी देवरी अभिलेख प्राप्त हुए हैं। लक्ष्मीकर्ण के बारे में उन्होंने बात की थी, इन्होंने राजपूतों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे, राजनीतिक परिवर्तन यहाँ देखने को मिलता है। इसके अलावा कोकल्य प्रथम ये महान शासकों में से एक हुए, ये प्रतापी शासक थे, ठीक है, प्रतापी शासक हुए। इन्होंने भी जो है अपने साम्राज्य का बहुत ज्यादा विस्तार किया था, ठीक है। तो वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है इनको। और इनके दो अभिलेख है, एक बिलहरी अभिलेख और दूसरा है आपका वाराणसी अभिलेख। इसमें जानकारी मिलती है कि इन्हें क्या बोला गया है, विश्व का विजेता कहा गया है, ठीक है, या फिर पृथ्वी का विजेता इनको शब्द यहाँ पर प्रयोग किया गया है। साथ ही यदि बात करते हैं इनके वंशज हुए कलिंगराज। कलिंगराज ने जो है एक अलग शाखा कलचुरी की स्थापित की छत्तीसगढ़ में, जिसे तुम्बाड शाखा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे बात की हमने युवराज प्रथम। युवराज प्रथम के दरबार में राज, इनके कवि हुए कौन से? राजशेखर, जिन्होंने काव्य मीमांसा लिखी। काव्य मीमांसा जो है वास्तव में देखा जाए तो इसमें इन्होंने इस वंश के बारे में बहुत कुछ जानकारी प्रदान की है।
और तो और राजशेखर ने एक उपाधि दी थी इन्हें, कलिंगाधिपति की उपाधि दी थी। इनके समय के दो निर्माण कार्य बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है आपका चौसठ योगिनी मंदिर भेड़ाघाट जबलपुर का, दूसरा है नहलेश्वर मंदिर आपके कहाँ का, दमोह के नोहटा का। इसके अलावा अगले शासक है गंगेदेव। गंगेदेव को डाहल का शासक कहा है किसने, अल बेरूनी ने। साथ ही इन्होंने लक्ष्मी जी की प्रक, एक प्रकार से आकृति अंकित करते हुए कुछ सिक्के भी जारी किए थे। साथ में अगले शासक फिर हमने देखा लक्ष्मीकर्ण। लक्ष्मीकर्ण ने कल, कलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी। इन्हें हिंद का नेपोलियन कहा जाता है। क्यों कहते हैं? क्योंकि इन्होंने का जो विस्तार था साम्राज्य का वो बहुत तेजी से किया, इसलिए इनको कहा जाता है हिंद का नेपोलियन। साथ ही यहाँ देखा जाए कि इन्होंने निर्माण कार्य कराए हैं। इन्होंने अमरकंटक में शिव मंदिर का निर्माण कराया, पुष्पावती नगरी बसाई और कर्णावती नगरी को बसाया था। इसके अलावा जयसिंह शासक बने, इन्होंने गोसलपुर बसाया अपनी पत्नी गौसल देवी के नाम पर। इनके पुत्र अगले शासक बने विजय सिंह, और विजय सिंह जो हैं इनसे ये युद्ध लड़ने वाले हैं जैतुगी प्रथम से, और जैतुगी प्रथम से पराजित होंगे और इनकी हत्या हो जाएगी। तो अंतिम शासक हुए विजय सिंह। इसके बाद आपके त्रिपुरी कलचुरी वंश का यहाँ पर पतन हो जाता है। तो चलिए विद्यार्थियों, आज के लिए इतना ही। फिर अब अगली, अगले राजवंश, अगली रियासत के साथ मिलते हैं कल के लिए। अगली क्लास में हम कुछ विशेष पढ़ने वाले हैं। चलिए, तो आज के लिए इतना ही विद्यार्थियों, कल मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत।